राजगढ़ जिले में कोरोना वायरस के संक्रमण को देखते हुए जिले में अलर्ट घोषित किया गया। स्वास्थ्य विभाग द्वारा लगातार इसकी मॉनिटरिंग भी की जा रही है। साथ ही सिविल अस्पताल ब्यावरा में दो बिस्तर का एक आइसोलेशन वार्ड बनाया गया, जिसमें तीन डॉक्टरों सहित 16 लोगों की टीम नियुक्त की गई है। इस टीम के अधिकारी एवं कर्मचारी को अपना मोबाइल स्विच ऑफ नहीं रखने के साथ ही किसी भी प्रकार के अवकाश की मांग नहीं करने के आदेश जारी किए गए। जिला महामारी अधिकारी महेंद्र पाल सिंह ने बताया कि जिला मुख्यालय सहित जिले के ब्यावरा, सारंगपुर, नरसिंहगढ़ में ब्लॉक अस्पताल में दो बिस्तर का एक आइसोलेशन वार्ड बनाया गया, जिसमें डॉक्टर की और स्टाफ की टीम को नियुक्त किया गया। ब्यावरा सिविल अस्पताल अधीक्षक शरद साहू ने बताया कि जिले में किसी भी हिस्से में विदेश से आने वाले पर्यटकों की पुलिस की सूचना पर स्क्रीनिंग करवाई जा रही है। अस्पतालों में डॉक्टरों की छुट्टियां रद्द कर दी गई हैं। वहीं अस्पताल के स्टाफ और डॉक्टरों को मोबाइल स्विच ऑफ नहीं रखने के आदेश जारी किए। वहीं कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए अस्पतालों में डॉक्टर भी मास्क पहनकर मरीजों का इलाज कर रहे हैं। डॉक्टरों के साथ स्टाफ के अन्य लोगों ने भी मास्क लगाए हुए हैं।
नोवल कोरोना वायरस की महामारी के प्रति पूरा स्वास्थ्य विभाग पूर्णतः सजग है। सिविल अस्पताल ब्यावरा में हम लोगों के द्वारा एक अलग से स्पेशल आइसोलेशन वार्ड बनाया गया है। जगह जगह पोस्टर डिस्प्ले करके मरीजों को उसकी जानकारी दी जा रही है। पैम्पलेट ओपीडी काउंटर पे पैम्पलेट रखे हैं। हर ओपीडी पर्चे के साथ पैम्पलेट दिया जा रहा है, जिसमें मरीजों को कोरोना वायरस की पूरी जानकारी दी जा रही है कि उससे बचाव किस तरीके से अपने को करना है। इसमें बिल्कुल भी घबराने की बात नहीं। अपने यहाँ अभी कोई भी इस तरीके के विदेश से आने वाले या कोई ऐसे पॉजिटिव कांटेक्ट का कोई केस नहीं है और स्वास्थ्य विभाग पूरी तरीके से इक्विप उसके जो किट हैं उसकी जो नापने के लिए नॉन कांटेक्ट थर्मामीटर है, पल्स ऑक्सीमीटर है और सभी तैयारियों के साथ पूरा स्वास्थ्य विभाग सजग है। हम लोगों ने एक स्पेशल कॉम्बैट टीम बनाई हुई है सोलह लोगों की, जिसमें डॉक्टर, स्टाफ सिस्टर, फार्मासिस्ट और पैथोलॉजिकल एक्सपर्ट सभी लोग हैं और 24 घंटे हम लोग कोरोना वायरस की महामारी से लड़ने के लिए सजग हैं।